हलो दोस्तो, अगर आप भी बैंक निफटी के अंदर आज की पोजिशन को देख कर गए हैं, यह आपने बाई किया है आज की पोजिशन को, तो उस पर जब एक बार नजर डालेंगे कि आज की दिन बैंक निफटी के अंदर हुआ गया है तो आज की दिन दोस्तों बैंक निफ्टी के अंदर जो सिचुएशन रही वो कुछ इस प्रकार से बनी के यहां पर यह जो मुमेंटम आया एक यह लेवल जो था कके सब्सक्राइब काफिक से पहले यह एक डौन साइड मुमेंट कर रहा था एक यह देखिए यह जब भी मॉर्कित इस लैवल के आसपास आया था अभी मार्केट इस लेवल के आसपास आया तब तब इस मार्केट नहीं यहां से इसको रिजेक्शन किया है फिर यहां से इसको रिजेक्शन किया है अभी मार्केट के अंदर जो है शार्प सेलिंग आचुकी है अगर आपने इस शार्प शेलिंग के अंदर पैसा कमाया है तो वह देखे इस 5 EME के स्ट्राटजी के ओपर कैसे बनेगा बैंक निफ्टी में माज मेने टाइम फ्रेम पर तो सबसे पहले हम आज की दिन पर चलते हैं कि आज का दिन जो था वह एक शार्प फॉल डे था इसके अंदर कोई वह नहीं है कि आज के दिन शार्प फॉल नहीं और दूसरा ये पूरे प्रॉपर साइडवेज में चले गए थे पूरे प्रॉपर जो है साइडवेज मार्केट में चले गए थे और जब इनोंने अपना लो क्रॉस किया लो क्रॉस किया तब जाकर इसने भी अपना एक रेजिस्टेंस लेते हुए इस जोन से ऐसे यहां से यह जॉन से निकला और निकलते ही एक डाउनसाइड आया और डाउनसाइड जैसे ही आया यह तभी देखिए हमें एंट्री मिली एंट्री एसल और बाइंग देखिए दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि सारा दिन हमें कोई ट्रेड नहीं मिलती सारा दिन हम बैठे रहते हैं एक entry के चक्कर में क्योंकि एक trader के पहाचान वही होती है के patience रखना ज्रूरी बहुत ज्यादा ज्रूरी होती है है इस market के अंदर अगर आप patience नहीं रखेंगे इस market के अंदर तो market आपको यहां से बाहर निखाल दीगी और बाहर निकालेगी तो आपको आपका जो कैपिटल है वो सारा कैपिटल दे कर जाना पड़ेगा बढ़ दोस्तों मार्केट के अंदर आगर आप पेशन्स बनाए रखेंगे तब आपका हो सकता है कि कुछ इस मार्केट के अंदर हो जाए ऐसा नहीं है कि बिल्कुल जीरो से आप हीरो तक जाएंगे बट ऐसा एक यह जो फेज होता है न यह उपर जाने का रास्ता यहां तक कि जीवन को एक अच्छा माना जाता है और एक बहुत सारी शिक्षा हैं इसके अंदर हमें देखनों को सीखने को मिलती हैं और आप भी वही कि करी वही करें ताकि जिससे आपको एक अच्छी शिक्षा मिले और आप भी एक पेशन्स के साथ इस मार्केट में स्ट्रेटजी के साथ बैट रहें कि देखिए आज का दिन मेरा भी सारा दिन ट्रेड के अंदर चला गया मैं भी देखता ही रहा कि आप डाउन आप डाउन हाइ 500 हए 300 फॉंट हाइ 400 पॉंट इतने पॉर्ट गिरा भी 300 चला गया 400 चला गया 200 पॉंट पॉइंट चला गया पचास पॉइंट चला गया डेली तीस पॉइंट लेने वाला व्यक्ति में देखता रहा कि सो डीड़ सो पॉइंट भी चले गए बट क्या हुआ के एड़ एंड ऑफ द डे मार्केट ने मेरी भी सुनी और मार्केट मेरे लिए भी एक उपरिशूनिटी लेकर आया क्योंकि मैं सारा दिन बैठा था और यह यह उपरिशूनिटी जो थी वह मार्केट लेकर आया मैं इतना जो था इसके यह एच्टी एफसी और आईसी एईसी और कोटक और यह चार कंपोनेंट्स जो है यह देख रहा था जो इसके अंदर काफी अच्छी मोटी वेटिज रखते हैं अपनी इस मार्केट के अंदर और यह देखते देखते मुझे यहां पर एसल और यहां पर इसकी बाइंग मिली और हमने अच्छा खासा प्रॉफिट यहां तक तो यह था दोस्तों आज के दिन का अब कल क्या कर सकता है मार्केट चलिए कल के दिन के बारे में बात कर लेते हैं और रही बात कल के दिन की तो कल के जो आपको 170 से 170 से 180 पॉइंट का जो पीई सोरी सीई के अंदर मिले गए और पीई के अंदर जो आपको मिलेगा वो है 170 से 180 पॉइंट के बीच का यह वाला 42 दोसों के असपास का अगर मार्केट यहां कहीं पर ओपन होता है तब आप इसको एक बड़ी केंडल जाएगा उसके बाद एक पैसे यहां वरैसल और बाइंग के साथ यहां तक का टार्गेट रख सकते हैं और अगर मार्केट यहां से डाउंट्रेंड आया तो मार्केट हो सकता है कि इस लेवल से यह जो लेवल है मार्केट का इस लेवल से अजा अप साइड मूव करें अप आपको दोनों ही चीजों में ना दिक्कत हो तो मार्केट को यहां तक कवेट कीजिएगा अगर मार्केट यहां आया तब एक आप कैंडल देखेंगे उसका हाई पर एसल और यहां पर लो लगाएंगे उसके बाद एक डाउन साइड की मुवमेंट पकड़ेंगे और यह था द